jharkhand के लिए एक बड़ी खबर है। खबर तो ये है कि कल यानी 6 अक्टूबर को मुख्यमंत्री HEMANT SOREN की याचिका पर फैसला आ सकता है, लेकिन खबर इससे बड़ी ये है कि आज यानी आज शाम मुख्यमंत्री कैबिनेट की बैठक के बाद दिल्ली निकल सकते हैं। बताया तो ये जा रहा है कि कल मुख्यमंत्री को केंद्रीय गृह मंत्री अमितशाह के साथ पूर्वी और पूर्वोत्तर राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक में हिस्सा लेना है। लेकिन अहम बात यह है, जो जानकारी छन कर आ रही है कि आज की रात ही मुख्यमंत्री HEMANT SOREN केंद्रीय गृह मंत्री अमितशाह के साथ सीक्रेट मीटिंग करने वाले हैं। लेकिन इस मीटिंग का एजेंडा अभी तक साफ-साफ निकलकर सामने नहीं आ पाया है और ये भी पुष्टि नहीं हो पाई है कि ये मीटिंग कब और कितने बजे होने वाली है, कि ये खबर अभी पुष्ट नहीं है। लेकिन जो खबर है वो यही है कि केंद्रीय गृह मंत्री के साथ आज की रात मुख्यमंत्री HEMANT SOREN सीक्रेट मीटिंग करने वाले हैं। बताया तो यह भी जा रहा है कि यह मुलाकात अति गोपनीय होगी, अति सीक्रेट होगी और काफ़ी ही गंभीर मुद्दों पर इस पर चर्चा की जाएगी। लेकिन अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पा रही है। लेकिन इस मीटिंग के कई मायने बताए जा रहे हैं। अगर यह मीटिंग होती है तो आने वाले दिनों में आपको कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक एक खबर काफ़ी चर्चा में रही थी कि BJP ने HEMANT SOREN को एक ऑफ़र दिया है। वो ऑफ़र ये है कि अगर आने वाले लोकसभा चुनाव में JMM 14 की 14 लोकसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारती है तो HEMANT SOREN को केंद्रीय सौगात, केंद्रीय सौगात का मतलब आप कुछ भी लगा सकते हैं, केंद्रीय सौगात मिलने लगेगा। साथ ही साथ BJP को इसका ये फायदा होगा कि jharkhand में मुकाबला त्रिकोणीय हो जाएगा, यानी JMM, कांग्रेस और BJP के बीच। इससे BJP के वोटों का जो बिखराव होगा वो कम होगा, जिससे आने वाले चुनाव में BJP को फ़ायदा मिल सकता है। और इसका फ़ायदा HEMANT SOREN को क्या-क्या मिल सकता है लोग बखूबी जानते हैं। इसलिए आज की रात के मायने काफ़ी अहम होंगे।
आज की रात HEMANT SOREN की मुलाकात केंद्रीय गृह मंत्री के साथ होती है तो इसके मायने काफ़ी दूर तक जाएंगे, जिसका असर आपको आने वाले दिनों में कई चीज़ों पर देखने को मिलेगा जो आप महसूस कर सकेंगे। दोस्तों, यह तो जगजाहिर है कि मुख्यमंत्री HEMANT SOREN को जमीन घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी पूछताछ के लिए बार-बार बुला रहा है। अभी तक ईडी ने मुख्यमंत्री HEMANT SOREN को पाँच पाँच समन दे दिया है, लेकिन मुख्यमंत्री ने भी एक तरह से चैलेंज कर दिया है कि वो ईडी के कार्यालय पूछताछ के लिए नहीं जाएंगे और उन्होंने अदालत का रुख कर लिया है। आपको तो पता ही है कि उन्होंने पहले सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और सुप्रीम कोर्ट ने जब कहा कि आप पहले हाई कोर्ट जाइए तो उन्होंने हाई कोर्ट का रुख कर लिया और अब कल यानी 6 अक्टूबर को इस मामले में jharkhand हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है और अगर कोई बड़ा फैसला आता है तो HEMANT SOREN के लिए एक बहुत ही बड़ी जीत होगी, क्योंकि अभी तक कोई भी व्यक्ति ईडी के खिलाफ पाँच पाँच समन के बाद पेश नहीं हो, ऐसा हो नहीं सका है। ऐसे में ईडी के लिए HEMANT SOREN एक चैलेंज बन गए हैं। वैसे माना यह जा रहा है कि आज की रात अगर मीटिंग होती है तो इस मीटिंग के कई मायने निकल के आ सकते हैं और जो मायने आपको आने वाले दिनों में दिखाई देंगे। इस मामले को आप कई तरह से कई चीज़ों से जोड़ सकते हैं। आने वाले चुनाव, आने वाला वक्त, फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त। DRISHTINOW की टीम ऐसे ही और रोचक खबरों के साथ आपके पास आती रहेगी।